नमस्कार दोस्तो मैं सुजीत कुमार पंडित आपका यूटीब चैनल इंटरनेट से सिखो में आप समुका स्वागत करता हूँ दोस्तो जिन कंडिडेट्स ने तिलकामाजी भागलपुर उनिवर्सेटी में बीए के लिए अभी तक अपना एडमिशन नहीं किया है उनसे उन्हें एक और खुसकबरी आई हुई है और क्या खुसकबरी है मैं आपको पूरी जानकारे इस वेडियो के मादेम से बताने वाला हूँ तो दोस्तों फिर से मौका ये चोथवा मौका है कि जो कंडिडेट अभी तक अपना एडमिशन नहीं करवा पाए है वो अपना एडमिशन करवा सके तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि तिलका महाजी भागलपूर उनिवर्सिटी ओन दाइस्पोट एडमिशन हुआ चालू आखरी तीथी निरधारित जल्द करें एडमिशन पूरी जानकारी स्टेप बाइस्टेप मैं आपको इस वीडियो के अंतक बताने वाला हूँ कि कब इसकी एडमिशन की तारिक जो है आखरी तारिक कब है और कब इसकी एडमिशन कब चालू होगी यह मैं आपको पूरी जानकारी स्टेप बताने वाला हूँ तो दोस्तों सबसे पहले एक बाद बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल में नए है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और गंटे का बटन को जरूर प्रेस कर देंगे और जो पूराने हैं उन्हें मेरी तरफ से धन्यवाद दोस्तों एक और मेरा चैनल है जो राइजिंग आईटी सेंटर के नाम से आप लोगों से अनुरूद है कि आप लोग उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन को दबा देंगे ताकि जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ जॉब से रिलेटेड हो या किसी भी चीज से रिलेटेड हो जो भी न्यूज है मैं उस चैनल के माध्यम से भी आप लोगों तक सेर करता हूँ तो चलते हैं क्या है न्यूज तो इसके लिए सबसे पहले इसके ऑफिसल वेबसाइट पर जाने से पहले आपको गूगल पर आने तो गूगल पर आने के बाद आपक तो टीम वेबसाइट पर चले जाना है जो इसका ओफिसल वेबसाइट कर लिंक को मैं अपने डिक्षितन बॉक्स में डाल दूगा आप वहां से भी डारेक्टली जाकर करके उस नीज पर चाहिए आप उस नीज को देख सकते हो पर सकते हो तो इससे चलते हैं इसे क्लिक करत हैं और किस तरह से आपको एडमिशन करवाने हैं और क्या-क्या डोकुमेंट्स लगेंगे और कब से इसकी चालू होगी वह भी मैं आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूं तो इसके ओफिसल वेबसाइट पर चलते हैं इसका ओफिसल वेबसाइट को थोड़ी देर बेट सो अगस्त 2019 हैं दोस्तों इसको जो है स्टर्टिंग ट दि औ शुल्ट्स को है स्टर्टिंग को करते हैं ऌपवाना है वह भी मैं आपको कलियर करते हैं तो पहले इससे खोलते हैं क्या इसमें है इसे ओपन करते हैं के मैंebeest न्यूस को ओपन करता हूँ इसका सारा लिंक मैं अपने डिस्कुप्शन बॉक्स में डाल दूँगा जैसा कि आप देख सकते एडमिशन इन बीए बीए सी बीकॉम ओनर्स फर्स्ट इयर फॉर्दा से दो जार बाइस फॉर्थ स्टेज ओन इस पॉर्थ स्टेज का है और पहले भी ओ चुका है दूसरा ओचका है तिसरा ओचका यह तोथा का है चौथा स्टेज का यह ओन्दा स्पॉर्ट इडमिशन का नोटीस है और जैसा कि आप देख सकते हैं अपना बीए में इस नतक में आप अपना अपना अडमिशन करवा सकते हैं और इसकी जो लाश तिथी है वो अठार आठ दोहजार उनेस है जिए अगर आपको किसी भी परकार कर कोई सुबीधा या आपको समझ में नहीं आता अगर आपको कि परकार कोई कटनाई होती है तो आप इस नंबर पर सिधा संपर कर सकते हैं 24 गंटे और आप हमसे अगर आपको यहां पर फॉन नहां लगे या आपको संतुष्टी मिले तो आप हमसे डिरेक्टली कॉंटेक्ट भी कर सकते हैं तो उसका मैं नंबर अपना डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा या तो आप म में कमेंट भी कर सकते हैं तो इसके लिए आपको यह ऑनलाइन करवाया अप उस ओन लाइन पेपर को और अपने डॉकुमेंट्स को सारे documents को लेकर के आप जो भी college में आप अपना admission करवाना चाहते हैं उस college में जाकर के आप अपना admission करवा सकते हैं अगर वहाँ पे उस विषय के विषय में अगर वो seat खाली है जो विषय आप अपना लेना चाहते हैं जो आपका ओनर्स लेना चाहते हैं उस ओनर्स का विशय अगर खाली होगा तो आपको एडमिशन लिया जाएगा या नहीं तो आपको जो है आपको अपना विशय चेंज करना होगा जो विशय आपको कॉलेज के तरफ से मिलेगा अगर आप उस विशय के माधियम से अपना आप directly जाकरके आप अपना documents लेकरके आप उस जो भी college में आप अपना admission करवाना चाहते हैं उस college में जाकरके आप अपना admission करवा सकते हैं documents ले जाकर के आप अपना admission करवा सकते हैं और वहां के जो भी principal हैंगे उससे आप request करेंगे कि मुझे इस विशे में जो भी आपका विशे है उस विशे में आपको अपना admission करवाना है उसके लिए आपको request आपने उस principal से करने हैं और तिसरा जो option है तिसरा कोई भी किसी भी तरगा कोई option नहीं है आपको थोरी मैनेत करनी होगी और अपना admission करवाना होगा तो दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगे तिस वीडियो को इतना share करें ताकि जो भी candidate बचे हुए हैं वो अपना admission करवा सके तो दोस्तों हमारा यूटीब चनल में आप सोबों का धन्यवाद